यूके में ओमिक्रॉन की पहली डेथ आई है। आधे नए मामले जो यूके में आ रहे हैं वो अब ओमिक्रॉन के, तो थोड़ा वहां से चिंता है। और ये जो फेड की बैठक शुरू हो रही है, कैसे देखें इसे?
देखिए, दो चीजें थी।
जी,
पहली चीज तो ये ओमिक्रॉन का पहला डेथ और ओमिक्रॉन के 50 परसेंट मामले से डरना नहीं है।
नहीं डरना है, ठीक जी,
हाँ, क्यों नहीं डरना वो लॉजिकल बताता हूँ। अगर इतने पेशेंट्स पूरे दुनिया भर में ओमिक्रॉन के हैं और उसमें से एक डेथ होगी तो कौन सा बड़ा आंकड़ा है?
हम्म, सही बात है
नो डाउट हर जान की अपनी कीमत है, मैं उस हिसाब से नहीं कह रहा, लेकिन आप नंबर के हिसाब से और मार्केट रिएक्शन के लिहाज से।
जी, जी,
दूसरी बात, यूके में जो आंकड़े आ रहे हैं तो ऐसा तो नहीं कि ओमिक्रॉन के पहले नहीं आ रहे थे।
हम्म, हाँ,
फर्क इतने कि अगर मतलब आपको मतलब बुखार है तो मतलब वो बुखार किस वजह से है, वायरल है कि मलेरिया है, फर्क तो इतना ही है, करेक्ट।
किस वजह से, जी, बिल्कुल
सो उतने ही आ रहे हैं और ऐसा नहीं कि बहुत ज्यादा बढ़कर आ रहे हो, जितने पहले आ रहे थे उतने ही आ रहे थे।
जी, जी,
अब एक नया हो सकता है पहले भी हो रहे हो ओमिक्रॉन से, ओमिक्रॉन अभी हमको दो हफ्ते पहले ही पता चला कि ओमिक्रॉन भी कुछ होता है, है ना।
हम्म, बस टेस्टिंग, हाँ जरूर, बिल्कुल,
हो सकता है छह महीने पहले से ओमिक्रॉन हो, किसको पता है, ये जिस दिन पता चला उस दिन से ओमिक्रॉन।
हम्म, किसको पता है,
सो मुझे नहीं लगता कि उसमें बहुत चिंता करने की बात है ओमिक्रॉन की वजह से कोई।
ओके,
और मैं तो उल्टा कहता हूं, जब तक ओमिक्रॉन का डर है, जब तक कोरोना का डर है, तब तक फेड हो सकता है आज की मीटिंग में कल बोल दे कि नहीं नहीं भाई हमें तो ये वापस से ओमिक्रॉन लग रहा है तो हमें बहुत जल्दी से टैपरिंग नहीं करनी है।
हम्म, हम्म, जी, हो सकता है
क्या भरोसा है, वो भी हो सकता है। पता चला कि आप फिर दो दिन बाद लगाओ दौड़ रॉकेट, क्योंकि सब लोग बेच के बैठे, हल्के होके बैठे, यू नेवर नो, कुछ भी हो सकता है।
रॉकेट, हाँ बिल्कुल, हल्के हुए, हाँ बिल्कुल सही बात है
सो मतलब ये होगा नहीं होगा मुझे नहीं पता, लेकिन मैं ओमिक्रॉन से नहीं डरना ये मुझे पता है।
जी, ये समझ में आ गया, हाँ सर, ये जरूर है, हम्म,
हाँ, किस चीज से डरना है, डरने के लिए अपने पास बहुत है ना, और एफ आई है ना।
<laughs> वो तो बने हुए हैं
<laughs> हमारे पास कोई क्या मतलब, हाँ, मतलब दिल छोटा करने के लिए, डरने के लिए दूसरे रीजन बहुत है, करेक्ट।
जी, ओमिक्रॉन नहीं,
ओमिक्रॉन नहीं है। सो आई डोंट थिंक, ठीक है कभी कभार रिएक्शन आएगा, वो होता है, भले हमें डर लगे ना लगे।
हम्म,
आज एक सिंपल सी चीज नहीं होने के बावजूद हम भी 200 पॉइंट, पौने दो सौ पॉइंट नीचे खुलने की तैयारी कर रहे हैं ना अमेरिका को देखकर, तो मार्केट का रिएक्शन एक आध दिन दो दिन के लिए हो सकता है और होगा भी।
नीचे खुले, एब्सोल्युटली हम्म, जी,
इस तरह कभी भी कोई खबर आ जाए तो उस खबर का भी एक अपना इज्जत, रेस्पेक्ट है, <laughs> उस पर मार्केट का रिएक्शन आता है, बट ओवरऑल ऐसा कोई डरने की बात नहीं है।
एब्सोल्युटली, ओवरऑल ऐसा कुछ नहीं, अंडरस्टूड सर। तो चलिए, डरने की बात नहीं और हमारी हम्म,
उल्टा मैं तो यही सोचता हूँ कि अगर फेड इसको देख के कुछ अच्छा सा बोल दे कि भाई हम थोड़ा रुक रहे हैं, हाथ रोक रहे हैं, थोड़ा दिन और देख लेते हैं फिर डिसाइड करेंगे, तो क्या पता बढ़िया तेजी बन जाए, यू नेवर नो।
हम्म, हाँ हो सकता है, क्या मालूम, हम्म, हो सकता है, बिल्कुल सर। तो नजर रहेगी, फेड की बैठक आज शुरू हुई है, कल शाम को पॉलिसी आई, यानी कि परसों सुबह हमारे बाजार इस पर रिएक्ट करेंगे।